कि तर्क बनाने के लिए हमें ठड़का लगाना पड़ेगा यह वीध्य तरह नहीं की तरह ही व нашем हूं बना देल बना थे लिए उफ्भा मापन बना लेंगे ठी वुदीत तेल के गरम होते ही हम डालेंगे उसमें राई यह हमारी ब्लैक वल्ली सरस्रो होती है मस्टिट सीर्जेस को बोलते है वो डाली साफ में डाली मैंने थोड़ी सी हींग और साथ ही मैंने डाली हरी मिर्ची जितनी आपको सही आप भी टाल सकते हैं अपने टेस्ट के लिपादि लिए फिर हम इसमें आड़ करेंगे ये प्याज, ये छोटा प्याज लिया था ये चोड़ोड़ा कट कर लिया था ये आजको हलका सा गोल्डन ब्रांग करना ये था आसा पगजा है वस उतना ही बचाना है जादा नहीं पकाना हम लिए आजको साथ ही मैं आट कर रही हो एक गाज़े जिसको मैंने छोटा-छोटा कट कर लिया था अज़े साथ ही एक छोटी शम्ला में जिसको बहुत छोटा-चोटा कट कर लिया है इंको अच्छे से हम पकाएंगे लेगे को इसको हलका सामने पकाना है और ये आम डालेंगे टेस्ट फिज़े बॉल्डन भी ताहके अपने टेस्ट फिज़े वार्णिवी साथ हमारी हमार कच्छी रखनी अब हम इसमें डालेंगे एक कप सूजी इसको भी अच्छे से फ्राइब करेंगे इसको अच्छे से फ्राइब करना है हमने आपके इसमें कोई कच्छा पन ना है अब यह सूजी हमारी फ्राइब हो चुकी है अब इसमें आड करेंगे तीन कप पानी हमने एक कप सूजी लीटी तो हम तीन कप पानी डालेंगे इसमें तो यह मैंने डाला पहले एक कप दो और लिए तीन अब इसको हम अच्छे से ट्राइब करेंगे ाप्कि पानी को सुखाएंगे यह देखर और अच्छछे सफका पानी हमने सुखाणा है इसको गाडा तरहना est जैसे हम उतमा बनाते है वैसा हमने करना बस हम यह उतमा यह भी कह सकते हो दिटेंविक, यह उतमा की कट्ले इस बना रहे है रहे है बुझी के कटले गोले हैं अच्छे से पानी हमने ड्राइ कर देना है यह इसके पकने की निशानी है कि जब पैन को छोड़ दे देखर पैन छोड़ा हुआ तो यह हमारा मसाला रेडी हो गया मतला हमारा उपमा कटलेट के लिए रेडी हो गया है अब इसको करेंगे थोड़ा और फिर हम इसके बनाएंगे सुन्दर सुन्दर कटलेट्स यह बेटर हमारा थंदा हो गया हाथ में हलका सा तेल लगा के फिर आपने इसके बनाने अदरवाइस यह आपके हाथ में चिपट जाएगा आप इसको कोई से भी शेप दे सकते हो जो आपको देनी के में आपके हम कटलेट्स की शीप ख 내 सकते हैं गोल देनी है और एसे डिटव मोशा में उसा बनाके रहेना है रूट बना दो तब जो वाटयवर शवाटixa शेप को औरcak आपके सीप टॉन ती अब हम इनको करेंगे storage देखो किते प्यारे लग रहे हैं, सुन्दर सी, क्यूट से नाव टाइम तु फ्राइ दे कटलेट्स, अब हम जो पने कटलेट्स बनाये थे, उनको हम यह गरम तेल में फ्राइ करें दे अब तेल यह गरम होना कि अगर तेल अगरम नहीं होगा तो यह क्या होगा यह बिख़ड जाने हो इसमें अब अच्छे से ब्राउन कलर करना है इसको हम अच्छे से पढ़ते हैं बहुत ध्यांसी तो कि यह बहुत सॉपट नहीं है होते हैं यह बहुत से किसके लिया राजाएगी इसकी बच अंदर यह सॉफ्ट रहेंगा तो इसको अच्छे से पढ़ते के पकाना है यह देखें इसका कलर के ता सुंबर आ रहा है बस दो मिरेट और यह पखें लिए और किना नहीं को पढ़ाई से बहार नेका लिए बाव